क्या आप जानते हैं कि आपको हेल्दी रहने के लिए कितने nutrition, water और exercise के जरूरत है? क्या आप अपने fitness regularly maintain करते हैं? क्या आप नहीं चाहते कि आपको regularly exercise, healthy food और water का reminder मिले? DR-logy आपके लिए लाया है एक ऐसा fitness solution जिसे आप अपने diet, water और exercise के goal को set करके उसको regularly track और analyze भी कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं DR-logy fitness module कैसे यूज़ कर सकते हैं? सबसे पहले DR-logy app की home screen में जाके fitness पर tap कीजिए अब यहां से आप अपनी health detail feel कर दीजिए right side corner पर options में से my goal and reminder पर tap करें यहां पर आप देख सकते हैं कि आपकी basic health information और goal के हिसाब से आपको कितना water, calories, carbohydrates, protein और fat लेना है वो automatically calculate हो जाएगा आप अपने हिसाब से water volume यानि की glass और bottle का volume set कर सकते हैं आप अपनी basic health information जैसे कि diet distribution, goal weight, weekly goal, weight, activity level और height को भी यहां से update कर सकते हैं यहां से आप अपने BMI को भी जान सकते हैं अपनी body weight और height के हिसाब से यहां से आप अपना body fat percentage भी calculate कर सकते हैं reminder tab पर से हम अपने food tracker, water tracker और exercise tracker को track कर सकते हैं food reminder पे आप अपने breakfast, lunch, dinner, morning, evening and night snack कब लेना है वो आप अपने time के हिसाब से set कर सकते हैं आपको कितने time पे पानी पीना है वो भी आप water reminder में set कर सकते हैं आपको exercise कब करनी है उसका भी आप time यहां पे set कर सकते हैं किसी भी reminder को यहां से on या off पी कर सकते हैं fitness की home screen पे हम देख सकते हैं कि हमारा calorie goal कितना है और उन में से हमने food में से कितनी calories ली है उसके लोग से आप पता लगा सकते है कि आपको कितनी कलेरी लेनी है या कितनी कलेरी बर्न करनी है आपको कितने ग्राम काब्स, प्रोटीन और फेट लेना है वर्सिस कितना लिया है वो भी यही पे देख सकते है यहाँ पर आपने जितने ग्लास पानी पिया है उतने ग्लास पर प्लिक कर दीजिए यहाँ से आप जान सकते हैं कि आपने टोटल कितना पानी पिया और कितना गोल अच्यूमेंट कर लिया चलिए अब हम देखते हैं कि food कैसे add करना है breakfast में दिये गए प्लस आइकन पर प्लिक कीजिए यहाँ पर दिये गए food में से search करके हम select कर सकते हैं for example हम यहाँ पर banana select करते हैं जैसे कि हमने दो large size banana लिये अब आप देख सकते हैं कि दो large size banana में से कितनी energy, carbs, protein, fat, mineral और vitamins मिलते हैं अब add बटन पर क्लिक करके उसे add कर दीजिए अगर आपको कोई new food add करना है तो प्लस आइकन पर क्लिक करके create food select दीजिए उसके बाद food का नाम, company का नाम, food category select करके next कर दीजिए यहाँ पर serving information add करके next कर दीजिए अब हमें अपने food की nutrition detail per 100 gram की हिसाब से set करनी है उसके बाद vitamins और minerals के detail add करके उस food की detail को verify करके save कर लेना है अगर आप एक से ज्यादा food यानि की meal add करना चाहते है तो हम plus बटन पर क्लिक करके create meal करेंगे अब हमें अपने meal का नाम set करना है और नीचे दिए गए plus बटन से हम यहाँ पर multiple food add करके save कर लेंगे उसके बाद हमें meal की serving size set करनी है और detail add कर देनी है यहाँ पे आप my food और my meal टेप में जाके अपने previous add किये हुए foods और meal को देख सकते है इसी तरह हम lunch, dinner, morning, afternoon और night snack में भी food और meal add कर सकते है exercise में दिए गए plus icon पे click करके आपकी की गई exercise को select करके duration set करके आप चान सकते हैं कि आपने कितनी calories burn की है add बटन पे click करके उसे save कर लीजी अगर आपको new exercise अपनी तरह से add करनी है तो नीचे दिए गए plus बटन पे click करे यहाँ पे exercise name, duration और कितनी calorie burn है वो add करना है अगर आपको पूरे दिन का food और water goal versus achievement जानना है तो उपर दिए गए icon पे click कीजिए यहाँ पे summary में से आप intake versus goal और कितना total nutrition लिया है वो देख सकते हैं meal tab में जाके कितनी calories, carbs, protein और fat मिला है वो अपने meal के हिसाब से देख सकते हैं foods tab में जाके आप जान सकते है कि कौन से 5 food में से कितनी calories, carbs, protein और fat मिला है आपने कितना water goal अचीव किया है वो आप water tab में जाके देख सकते हैं अगर आपको breakfast food का analysis जानना है तो यहाँ पे click करके जान सकते हैं हमारी regular भरी हुई detail के हिसाब से हम daily अपने carbs, protein और fat analyze कर सकते हैं body condition से आप date के हिसाब से अपने weight, activity level, height और body fat percentage अपडेट कर सकते हैं तो देखा दोस्तों आप अपनी fitness की जानकारी कितनी आसानी से रख सकते हैं तो आज ही DRlogy app install करें और इसके advanced features जैसे की fitness, medical records, fit flow, health calculator, medicine reminder, medical dictionary, health trackers और medical abbreviations का लाब ले साथी में पाईए अपने लिए most appropriate doctor या hospital की सभी जानकारी अपने mobile पर इस वीडियो को like करें और अपने friends और family से share करें अपने views हमें comment करके जरूर बताए और भी health related और feature videos देखने के लिए हमारी channel को subscribe करना बिलकुल ना भूले Stay healthy, stay fit Thank you for watching